अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो थंबनेल देख के तो आप समझ ही गए होंगे कि आज की वीडियो पेंट के ऊपर है कि आप अपने गमले को किस तरह से पेंट करें जो वो बहुत टाइम तक टिके, आपका पुराना गमला भी नए की तरह दिखने लगे। तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। सबसे पहले तो अगर आपका गमला पुराना है तो आप उसमें जो पुराना पेंट हो या काई लगी हो तो उसको चाकू से इस तरह छुड़ा दीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरा गमला अब इस तरह का लग रहा है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि इसको कैसे पेंट करना है। तो फ्रेंड्स, गमलों को पेंट करने के लिए सिर्फ टेराकोटा पेंट आता है, लेकिन मैंने उसके साथ थोड़ा सा वाइट वॉल मस्ता पेंट भी मिक्स किया था क्योंकि मुझे लाइट कलर चाहिए था। आप चाहें तो सिर्फ टेराकोटा भी ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, पहले आपको थोड़ा सा पेंट लेना है। मैं दोनों पेंट का मिक्सचर बना के ही ली हूँ। और उसके बाद आपको दो टीस्पून वाइट सीमेंट लेना है और उनको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और फ्रेंड्स, ये याद रखिएगा कि आप उतना ही पेंट लीजिए जितना आप एक बार में यूज़ कर सकें, क्योंकि अगर ये वाला जो वाइट सीमेंट और पेंट का मिक्सचर है उसको अगर आप बहुत ज़्यादा देर तक रख देंगे तो वो जम जाएगा और फिर बाद में यूज़ करने लायक नहीं रहेगा। आपको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। वाइट सीमेंट डालने से मिक्सचर थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ। इसको अच्छे से मिक्स कर लें और उसके बाद अपने पॉट पे अप्लाई करें। तो फ्रेंड्स, पेंट तो सब लोग करते हैं, पर यहाँ पे जो अहम भूमिका निभा रहा है वो है वाइट सीमेंट। अगर आप अपने पेंट में वाइट सीमेंट ऐड कर देंगे तो आपका पेंट लॉन्ग टर्म तक रहेगा, उसकी लाइफ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। और फ्रेंड्स, वाइट सीमेंट अपने पेंट में ऐड करने से एक और फ़ायदा ये होता है कि आपका पेंट गाढ़ा हो जाता है, जिससे आपको उसके गमले में चढ़ाने में आसानी होती है। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको अपने बालकनी का एक छोटा सा टूर दूंगी। आप देखिएगा कि जब गमले पेंट हो जाते हैं तो आपका जो plants है उसका भी अलग ही लुक आता है, आपके plants की खूबसूरती और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो, मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा, मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा और जो bell icon है उसे भी प्लीज़ प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।